जय हिंद बच्चों, मैं हूं kazim sir और आज हम लोग सीखने वाले हैं 10th क्लास का मैथ objective series का एपिसोड 2। बच्चों, मैंने पिछले क्लास में एपिसोड 1 में जो 10 क्वेश्चन बताया था, ठीक है, अगर वो वीडियो अगर आप नहीं देखे हैं तो प्लीज़ जाएं डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे मैंने लिंक दे, दे दिया है और वहाँ से आप देख सकते हो, ठीक है। बच्चों, इसी तरीके से मैं डेली डेली आप लोगों को 10 क्वेश्चंस objective दूंगा, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा board exam के लिए, क्योंकि इस तरह का ही क्वेश्चन बोर्ड में पूछे जाते हैं, ठीक है। और ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अगर आप ये कर लेते हैं तो 110% जो है आप board exam में एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़िएगा, सारा क्वेश्चन आपसे बन जाएगा, ठीक है, objective का, ठीक। तो अभी फ़िलहाल मैं objective का सीरीज बनाया हूँ, इस सीरीज को आप जरूर डेली बाय डेली देखें, ज़्यादा नहीं 10 ही क्वेश्चन करें, डेली करें, बहुत ही फ़ायदा करेगा बच्चों। तो चलते हम लोग आज का जो सेशन में हम लोग क्वेश्चन करने वाले हैं वो देखने के लिए, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पर मैंने क्वेश्चन लिख लिया है, ठीक है। तो मैंने पिछले क्लास में, अ, 10 क्वेश्चन कर लिया था, है ना, इस वास्तविक संख्या का, और ये मैं 11वां सवाल लिखा हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो धीरे धीरे इसी तरीके से हम 10 क्वेश्चन डेली करेंगे, ठीक। तो यहाँ पे क्वेश्चन करा है 11 नंबर की संख्या ये जो है, है ना, क्या है ये, पूर्णांक है, परिमेय है, अपरिमेय है, या इनमें से कोई नहीं है। क्या होगा बच्चों ये, है ना, क्या होगा ये संख्या, क्या होगा, परिमेय या अपरिमेय या पूर्णांक। समझिए बच्चों, यहाँ पर ध्यान देना है। देखिए, जब भी कोई संख्या रिपीट करता है और उसका कोई एक फिक्स रिपीटेशन नहीं होता है तो वो अपरिमेय होता है। देख लीजिए यहाँ पर 2.13, फिर 113, 11113, इस तरह से रिपीटेशन हो रहा है। इसका कोई एक, अ, मतलब रिपीट करने का कोई एक वे नहीं है, एक तरीका नहीं है बच्चों, ठीक है। तो इसलिए क्या हो जाएगा, अपरिमेय हो जाएगा। क्या होगा बच्चों, ये अपरिमेय होगा। समझ में आ गया। अपरिमेय कब होता है, जब रिपीटेशन हो, एक निश्चित नियम से रिपीट ना कर रहा हो। जैसे देखिए ये भी कहा, अगर मान लीजिए 2.5 है, है ना, 50 मान लीजिए, फिर से क्या होगा, फाइव फाइव जीरो आएगा, फिर फाइव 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 जीरो आएगा। तो देखिए ये क्या हो रहा है, है ना, कोई एक फिक्स रिपीटेशन, रिपीटेशन जो हो रहा है एक फिक्स, अ, कोई रूल से नहीं हो रहा है, नियम से नहीं हो रहा है, समझ में आ रहा है। तो इसीलिए ये भी एक अपरिमेय है। तो इस तरह से हम लोग ध्यान रखेंगे। जैसे दो-, 12 नंबर क्वेश्चन देखते हैं तो क्या है, 144 के अभाज्य गुणनखंड में 2 का घात क्या होगा। तो सबसे पहले तो 144 का अभाज्य गुणनखंड करेंगे। कैसे करेंगे, तो 144 का ऐसे कर लेंगे अभाज्य गुणनखंड, 2 से लगेगा, है ना, दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार लग जाएगा। फिर यहाँ से 2 से दो तिया छः बच गया एक, तो बारह छः के बारह, फिर 2 से, है ना, दो एक दो बच गया एक, तो सोलह, दो अट्ठे सोलह, फिर यहाँ पे 2 से दो नौ में अठारह, फिर 3 से तीन तिया नौ। तो हमको सिर्फ क्या कर रहा है बच्चों, दो का अभाज्य गुणनखंड है ना, मतलब दो का घात क्या होगा, दो तो एक दो तीन चार होगा है दो, है ना, तो दो का पावर चार होगा, और गुणे यहाँ पे तीन है तो तीन का पावर दो होगा, वो अलग बात है, ठीक है। लेकिन चूंकि हमको सिर्फ दो का घात पूछ रहा है तो दो का घात कितना होगा बच्चों, चार, तो इसलिए सी नंबर आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया क्या होगा, सी नंबर। अब चलते हैं यहाँ पे तेरह नंबर में, यदि ए और बी का अभाज्य संख्या, ए और बी अभाज्य संख्या है तो ए और बी का लॉस क्या होगा। तो बच्चों ए और बी का लॉस क्या होगा, तो ये क्या होगा, अभाज्य संख्या ना, इसका कॉमन गुणनखंड तो होगा नहीं, इसलिए ए और बी का लॉस जो होगा ये ए बी हो जाएगा बच्चों, ध्यान में रखना है। अगर ये अभाज्य संख्या है, अगर इसका मौसा पूछता तो क्या होता है बच्चों, मौसा पूछता तो इसका मौसा हमेशा एक होता है। अभाज्य संख्या का मौसा हमेशा क्या होता है बच्चों, एक होता है, ये भी ध्यान रखना है, है ना। ये भी पूछा हुआ सवाल है, इससे भी पूछा जाता है बच्चों कि अगर दो अभाज्य संख्या है तो उसका मौसा क्या होगा, तो हमेशा एक होगा, ध्यान रखिएगा, <clears throat> ठीक है। अब हम लोग चलते हैं चौदह नंबर सवाल में। तो चौदह नंबर सवाल में यहाँ पे देख रहे हैं कि दो परिमेय संख्याओं के बीच अधिकतम कितनी परिमेय संख्या होती है। तो बच्चों यहाँ पे अनंत होता है हमेशा, जितने भी संख्या है दो संख्याओं के बीच हमेशा अनंत संख्या होती है, इस चीज़ को ध्यान रखना है। कितना होता है बच्चों, अनंत। दो संख्याओं के बीच हमेशा अनंत संख्या होती है, दो संख्याओं के बीच हमेशा अनंत, चाहे परिमेय रहे अपरिमेय रहे, उसके बीच अनंत संख्याएं होती है, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग अगला पंद्रह नंबर, सॉरी यहाँ पाँच लिखा है, पंद्रह नंबर सवाल। यहाँ भी लिखा है निम्नलिखित में कौन अभाज्य संख्या है बच्चों। अभाज्य संख्या क्या होता है मालूम है? अभाज्य संख्या है ना एक से बड़ी वह संख्या जो एक और अपने आप से ही कटे, दूसरे से नहीं कटे। तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो पंद्रह एक भाज्य संख्या, क्योंकि पंद्रह तीन से भी कट रहा है, पाँच से भी कट रहा है, ठीक है। और तेईस ये हो जाएगा बच्चों, ये तेईस जो है एक और अपने आप तेरह तेईस से ही कटेगा, बाकी दूसरे संख्या से ये नहीं कटेगा, इसलिए ये क्या हो जाएगा, एक अभाज्य संख्या हो जाएगा। और ये तो भाज्य है, ये है, ये भाज्य है, क्योंकि दूसरे संख्या से भी कटने वाला है। तो ये इसका बी नंबर आंसर हो गया। समझ में आ गया कैसे हम लोग चेक कर पा रहे हैं, है ना। और भी क्वेश्चन आए तो हम लोग इसी तरह से चेक कर लेंगे, ठीक है। तो चलते हैं आप लोग अगला क्वेश्चन करने के लिए। तो बच्चों चलते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन के लिए। यहाँ पे क्या कर रहे हैं बच्चों, सोलह नंबर क्वेश्चन की दो, दस और बीस के लस और मौसा का अनुपात। तो सबसे पहले लस और मौसा निकाल लेते हैं। तो दो, दस और बीस का लस क्या होगा, यहाँ पे निकाल सकते हैं यहाँ पर, है ना, दो दो दस बीस का लस, तो दो से लगेगा यहाँ पे दो एकान दो, दो पंचे दस, दो धन का बीस, फिर पाँच से लगा दीजिए, पाँच से पाँच एकान पाँच, पाँच दूनी दस, आपने लगा तो पाँच दूनी दस और दूनी बीस, ल से क्या आ गया बीस, तो ल सौ और बट्टे म सौ, म सौ कितना आएगा बच्चों, म सौ यहाँ पे देखिए, म सौ का मतलब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है ना, तो देखिए यहाँ पे हाईएस्ट कॉमन जो है दो ही है, दो से इसमें भाग लग रहा है, इसमें भी लग रहा है, इसमें भी लग रहा है, है ना, तो इसलिए दो हो जाएगा इसका म सौ बटा दो हो गया, तो दो दहन के बीस, तो क्या होगा दस बट्टे एक, मतलब दस अनुपात एक, ये हो जाएगा मेरा आंसर बी नंबर। समझ आ रहा है, ठीक है, ये बी नंबर आंसर हो जाएगा, ठीक।
है ना, दो दस बीस के लॉस और मौसा का अनुपात ये हो जाएगा, दोनों का लॉस निकालेंगे और मौसा निकालेंगे, अनुपात कर देंगे, ये हो गया। अब अगला है बच्चों, यदि पैंसठ तथा 117 का मौसा है ना कितना हो, इसके रूप का हो, तो कह रहा है बच्चों एम का मान क्या होगा, तो इसका मौसा इन दोनों का मौसा है इसके रूप का, तो इसका मतलब ये इसका मौसा इसके बराबर होगा, होगा कि नहीं होगा, तो इसका मौसा निकालते हैं, तो इसका मौसा क्या होगा बच्चों, तो यहाँ पे देख लीजिए तेरह पंचे पैंसठ, यहाँ पे भी तेरह से लग रहा है ना, तेरह में एक सौ सत्रह तो हो रहा है ना, मतलब तेरह इसका मौसा है, दिख रहा है ना, तेरह इसका मौसा है। अब इसका मौसा निकाल लीजिएगा तो ये जो मौसा आया ये इसके बराबर हो जाएगा, तो यहाँ से लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं इसे, सिक्सटी फाइव एम माइनस एक सौ सत्रह बराबर एक, इसका कितना मौसा आया बच्चों, तेरह ना, तो तेरह। अब यहाँ से सिक्सटी फाइव एम बराबर लिखेंगे तो तेरह ये उधर जाएगा तो प्लस एक सौ सत्रह, तो कितना आ जाएगा एक सौ सत्रह तेरह एक सौ तीस होगा ना। ये एम निकालेंगे तो बच्चों तो क्या होगा, ये गुना से भाग में हो जाएगा तो बट्टा कितना हो जाएगा यहाँ पे पैंसठ हो जाएगा, ठीक है। अब पैंसठ दूनी एक सौ तीस होता है, तो यहाँ पे दो आ गया बच्चों, कितना आ गया दो, तो क्या हो जाएगा इसका दो हो जाएगा। समझ में आ गया। अब बात करते हैं अठारह नंबर का, क्या है बच्चों यहाँ पे सबसे छोटी भाज और सबसे छोटी अभाज्य संख्या का मौसम, ध्यान देना है, सबसे छोटी भाज, ध्यान रखना सबसे छोटी भाज के क्या होता है बच्चों चार, भाज संख्या सबसे छोटी क्या होता है चार, और सबसे छोटी अभाज्य संख्या जो होता है वो वो होता है दो, वो क्या होता है दो, ध्यान में रखना सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो होता है और सबसे छोटी भाज्य संख्या चार होता है। अब दोनों का क्या है बच्चों मौसा, तो मौसा इन दोनों क्या होगा बच्चों दो ही ना होगा, दोनों का मौसा कितना होगा दो होगा, तो इसीलिए दोनों का मौसा दो होगा, तो ये दो हो गया आंसर, ठीक है। क्या हो गया बच्चों ये दो हो गया आंसर बी नंबर, ठीक है। अब चलते आगे, 96 का अभाज्य गुणनखंड क्या होगा, तो 96 का अभाज्य गुणनखंड कर लेंगे, कैसे करते हैं बहुत ही सिंपल है, इसे हम लोग करते हैं ना, 96 का गुणनखंड करना है ऐसे, दूसरे लगेगा दो चौका आठ बच गया एक, सोलह, दो अट्ठे सोलह, फिर दो से दो दूनी चार, दो चौका आठ, फिर दो से लगेगा दो एक दो, दो दूनी चार, फिर दो से लगेगा दो छक्के बारह, फिर दो से लग जाएगा दो तिया छः लगेगा ना। अब देखिए इसका एक दो तीन चार पाँच, तो दो का पावर पाँच आ गुने यहाँ बच गया तीन, तो तीन का पावर एक, ये ना होगा, तो ये मेरा हो गया। तो दो का पावर पाँच और तीन का पावर एक कहाँ पे है, ये हो गया मेरा बच्चों, देख लीजिए यहाँ पे दो का पावर पाँच और तीन का पावर एक। तो इसको क्या करना है, गुणनखंड तोड़ देना है और जिस घातांक के रूप में लिख देना है। ये सब हम लोग सातवां क्लास में भी पढ़ चुके हैं, ठीक है बच्चों। तो बहुत ही सिंपल है, इतना आसान क्वेश्चन पूछता है बोर्ड में बच्चों, टेंथ के बोर्ड में बहुत ही ईजी है। अब यहाँ पे देखिए बीस नंबर क्वेश्चन है, दो संख्याओं के गुणनफल इतना है, उसका मौसा दिया है सत्रह तक, लॉस कितना होगा। तो वही पिछले क्लास में भी ऐसा सवाल किए थे, यहाँ पे लॉस निकालना है, तो लॉस होगा क्या, संख्याओं का गुणनफल बटे मौसा, तो संख्या गुणनफल क्या है छियासी सौ सत्तर और बटे मौसा हो गया सत्रह, काट देंगे, कटेगा कटेगा। <clears throat> यहाँ पे कटेगा सत्रह पंचे पचासी, बच गया एक, तो सत्रह सत्रह एकान सत्रह, यहाँ पे जीरो, तो पाँच सौ दस हो गया बच्चों। कितना हो गया, पाँच सौ दस। तो ये हो गया मेरा डी नंबर आंसर, ठीक है। तो इस तरह से मेरा दस क्वेश्चन आज भी कंप्लीट हो गया, ठीक है बच्चों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अगले अगले रोज फिर उस सेशन में भी हम लोग दस क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। Thank you so much.